नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड के खिलाड़ियों को ओलंपिक में गोल्ड जीतने पर मिलेंगे दो करोड़। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant Soren ने राज्य के खिलाड़ियों के लिए खजाना खोल दिया है। बता दें, उन्होंने खिलाड़ियों के लिए कई घोषणाएं की। सीएम ने ऐलान किया है कि ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीतने पर राज्य के खिलाड़ियों को दो करोड़, सिल्वर पर एक करोड़ तथा ब्रॉन्ज जीतने पर पचहत्तर लाख रुपए दिए जाएंगे। सीएम ने यह घोषणा शनिवार को खिलाड़ियों से बातचीत के दौरान की। वह तीरंदाज दीपिका कोमालिका एवं अंकिता भगत, कोच पूर्णिमा महतो और हॉकी खिलाड़ी निकी प्रधान, सलीमा टेटे के साथ वर्चुअल माध्यम से बातचीत कर रहे थे। खूंटी में वज्रपात से एक ही परिवार के पांच लोगों की मौत। झारखंड के विभिन्न जिलों में शनिवार दोपहर बाद वज्रपात से आठ लोगों की मौत हो गई है। इनमें खूंटी के एक ही परिवार के पांच लोग शामिल हैं। वहीं एक व्यक्ति बुरी तरह से झुलस गया है। बता दें, प्राकृतिक आपदा में दो बैलों की मौत भी हुई है। बताया गया है कि खूंटी जिले के कारा प्रखंड के लारता डहुटुली गांव में यह घटना हुई है। दसवीं बारहवीं के आंतरिक मूल्यांकन एवं प्रैक्टिकल के अंक अपलोड तिथि जारी। झारखंड में मैट्रिक व इंटरमीडिएट परीक्षा 2021 के परीक्षार्थियों के आंतरिक मूल्यांकन एवं प्रायोगिक परीक्षा के प्राप्तांक पोर्टल पर अपलोड करने की प्रक्रिया शनिवार से शुरू हो जाएंगी। बता दें, झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने इस संबंध में विस्तृत दिशा निर्देश जारी किए हैं। झारखंड एकेडमिक काउंसिल द्वारा जारी पत्र में कहा गया है कि स्कूल कॉलेज तीन से लेकर तेरह जुलाई तक विद्यार्थियों के आंतरिक मूल्यांकन एवं प्रायोगिक परीक्षा का प्राप्तांक पोर्टल पर अपलोड कर सकते हैं। प्राप्तांक अपलोड करने को लेकर विस्तृत जानकारी जैक की वेबसाइट jac dot jharkhand dot G O V dot in से प्राप्त की जा सकती है। तीसरी लहर से सहमे व्यापारी। अगस्त से त्योहारों का मौसम शुरू होने वाला है। ऐसे में व्यापार जगत में आमतौर पर हलचल जून के महीने से शुरू हो जाती है, मगर व्यापारी संभावित कोरोना संक्रमण की तीसरी लहर को देखते हुए व्यापार में निवेश से कतरा रहे हैं। बताया जा रहा है कि राज्य में कोरोना संक्रमण की तीसरी लहर अगले तीस दिनों में आना संभावित है। अपर बाजार के थोक कपड़ा व्यापारी बताते हैं कि रांची में जुलाई के महीने में अगस्त से शुरू होने वाले त्यौहार और ठंड के कपड़ों का ऑर्डर दिया जाता है। अगर तीसरी लहर आती है तो ऐसे में लॉकडाउन का लगना तय है। ऐसे में व्यापार ठप होने की स्थिति में माल दुकान में पड़ा रह जाएगा।
झारखंड के बाहर भी पांव फैलाएगा झारखंड मुक्ति मोर्चा। सत्ता में आने के बाद क्षेत्रीय पार्टियां संगठन का अन्य राज्यों में विस्तार की हर संभव कोशिश करती हैं। बता दें, समाजवादी पार्टी, बहुजन समाज पार्टी सरीखे राजनीतिक दल इसका उदाहरण है। झारखंड में सत्तारूढ़ झारखंड मुक्ति मोर्चा ने भी इस दिशा में कोशिश तेज की है। झारखंड के पड़ोसी राज्यों की राजनीतिक गतिविधियों पर न सिर्फ मोर्चा के शीर्ष रणनीतिकारों की नज़र रहती है, बल्कि वे चुनाव के दौरान भी सक्रियता दिखाते हैं। मंत्री पद पर कांग्रेस का दावा पर मुख्यमंत्री लेंगे अंतिम फैसला। झारखंड के वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने कहा है कि मंत्री परिषद में रिक्त एक पद कांग्रेस भी दावा की है। हालांकि यह भी कहा है कि यह सीएम के विशेषाधिकार क्षेत्र का मामला है, अंतिम निर्णय उन्हें ही लेना है। वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव के अपने दो दिवसीय दौरे पर शनिवार को सिमडेगा पहुंचे, जहां कार्यकर्ताओं ने उनका स्वागत किया। वित्त मंत्री ने यह भी कहा कि चूंकि सिमडेगा जिला दस प्रखंड है, इसलिए यहां एक और अनुमंडल भी बनाया जा सकता है। विदित हो कि सिमडेगा जिले में अभी एक ही अनुमंडल है। ड्राइविंग टेस्ट के लिए अब रोजाना सौ लोग दे सकते हैं टेस्ट। अब ड्राइविंग टेस्ट के लिए जिला परिवहन कार्यालय की ओर से लोगों को कुछ राहत दी गई है। अब स्लॉट बुकिंग की संख्या में कुछ आंकड़ों में तब्दील की गई है। बता दें, अस्सी लोग ही ड्राइविंग टेस्ट में शामिल हो सकते थे, लेकिन अब सौ लोग टेस्ट दे सकेंगे। कोरोना महामारी के कारण ड्राइविंग टेस्ट देने वालों की संख्या में अच्छी खासी कटौती की गई थी। भीड़ अधिक न हो इसलिए इनकी संख्या अस्सी पर सीमित कर दी गई थी, जिसके कारण अगले एक महीना तक स्लॉट बुकिंग फुल हो रहा था। शिक्षक नियुक्ति मामले में High court ने स्कूली शिक्षा सचिव को किया शोकॉज जारी। झारखंड High court ने ग्यारह गैर अनुसूचित जिलों में संस्कृत शिक्षकों की नियुक्ति के मामले में स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के प्रधान सचिव को शोकॉज जारी किया है। जस्टिस एस के द्विवेदी की पीठ ने सचिव से पूछा है कि अब तक कोर्ट के आदेश का अनुपालन क्यों नहीं किया गया है। इस मामले में अगली सुनवाई चार सप्ताह बाद होगी। दरअसल ग्यारह गैर अनुसूचित जिलों में संस्कृत शिक्षक नियुक्ति के लिए जेएसएससी ने मेरिट लिस्ट वर्ष 2018 में ही जारी कर दी गई थी। रांची में बिजली कनेक्शन काटने के लिए चलेगा अभियान। बिजली का बिल नहीं जमा करने वालों के खिलाफ बिजली विभाग अभियान शुरू करने जा रहा है। इस अभियान को शुरू करने के लिए सभी सेक्शन में 22 राजस्व वसूली गैंग बनाए गए हैं। यह राजस्व वसूली गैंग ऐसे लोगों की सूची तैयार कर रहे हैं जिन्होंने छः महीना से बिजली का बिल जमा नहीं किया है और जिनके ऊपर दस हज़ार रुपये से ज़्यादा का बकाया है। बता दें, राजस्व वसूली गैंग उनके घरों या प्रतिष्ठानों पर जाकर बिल जमा करने को कहेंगे। अगर संबंधित व्यक्ति बिल जमा नहीं करता है तो फिर उनका कनेक्शन काट दिया जाएगा। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या 831 है। वहीं भारत में बयालीस हज़ार सात सौ इक्यावन नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या चार लाख अस्सी हज़ार दो सौ तीन है।
अनुकंपा पर नौकरी के लिए झारखंड से निर्गत आरक्षण का दिखाना होगा प्रमाण पत्र। राज्य में अनुकंपा पर नौकरी में आरक्षण का लाभ लेने के लिए झारखंड से निर्गत जाति प्रमाण पत्र दिखाना होगा। अगर झारखंड से निर्गत जाति प्रमाण पत्र नहीं होगा तो आश्रित को सामान्य वर्ग का माना जाएगा और उन्हें आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा। बता दें, Jharkhand Police मुख्यालय ने शुक्रवार को सभी जिलों के एसएसपी, एसपी, प्रशिक्षण केंद्र व इकाई प्रमुख को इससे संबंधित आदेश भेज दिया है। यह आदेश कार्मिक विभाग का है, जिससे सबको अवगत कराया गया है। देश के स्कूलों से काफ़ी बेहतर है झारखंड के विद्यालयों की स्थिति। झारखंड के चौहत्तर प्रतिशत स्कूलों में कंप्यूटर और तैंतीस प्रतिशत में इंटरनेट की सुविधा उपलब्ध है। इनमें सरकारी व गैर सरकारी दोनों स्कूल शामिल हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि पूरे देश के स्कूलों में उपलब्ध इन सुविधाओं की तुलना में झारखंड के स्कूलों की स्थिति काफ़ी बेहतर है। पूरे देश के स्कूलों में क्रमशः उनचालीस तथा बाईस प्रतिशत सुविधा उपलब्ध है। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय द्वारा गुरुवार को जारी यूडास प्लस की उन्नीस बीस की रिपोर्ट में ये बातें सामने आई है। हालाँकि रिपोर्ट के अनुसार झारखंड के स्कूलों में ड्रॉप आउट देश की दर से अधिक है। निशिकांत दुबे मामला, Jharkhand Police मेंस एसोसिएशन ने डीजीपी को आवेदन देकर सांसद निशिकांत दुबे के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज करने की अनुमति मांगी है। एसोसिएशन के आवेदन के आधार पर डीजीपी ने एडीजी मुख्यालय मुरारी लाल मीना को पूरे मामले की मॉनिटरिंग व जांच का आदेश दिया है। मामला एडीजी मुख्यालय के पास लंबित है। एसोसिएशन के महामंत्री रमेश उरांव के हस्ताक्षर से ही डीजीपी को आवेदन दिया गया है। लाइट हाउस प्रोजेक्ट पकड़ी रफ्तार। झारखंड समेत छह राज्यों के शहरों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की महत्वाकांक्षी योजना लाइट हाउस प्रोजेक्ट का काम चल रहा है। इसमें झारखंड की राजधानी रांची भी शामिल है। बता दें, राजधानी रांची समेत तमाम लाइट हाउस प्रोजेक्ट को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ऑनलाइन समीक्षा की। बता दें कि एक जनवरी 2021 को रांची में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लाइट हाउस प्रोजेक्ट की शुरुआत की थी। इसके तहत पीएम ने अगरतला, रांची, लखनऊ, इंदौर, राजकोट, चेन्नई में लाइट हाउस प्रोजेक्ट की आधारशिला रखी थी। योजना के मुताबिक हर शहर में इस तरह के एक हज़ार आवासों का निर्माण किया जाना है। रेंजर को बंधक बना मजदूर ले गए डोरंडा थाना। मजदूरी भुगतान की मांग को लेकर शुक्रवार को शोध एवं मूल्यांकन प्रक्षेत्र गेतलसूद में काम करने वाले मजदूरों ने रेंजर राजेंद्र प्रसाद का डोरंडा स्थित आवास का घेराव किया। मजदूर रेंजर को घर से बंधक बनाकर डोरंडा थाना ले आए। इस बीच मौके पाकर रेंजर वहां से फरार हो गए। बता दें, इसे लेकर कई मजदूर शनिवार को पुनः डोरंडा थाना पहुंचे तथा रेंजर के खिलाफ कार्रवाई न करने के विरोध में हंगामा किया।
झारखंड में शिक्षकों की स्थानांतरण नीति में होगा बदलाव। राज्य के प्राथमिक से लेकर प्लस टू school तक के शिक्षकों की तबादला नीति फिर बदली जा रही है। बता दें, दिव्यांग, असाध्य रोगी, सरकारी सेवा वाले पति पत्नी के साथ साथ अब महिला और अन्य शिक्षकों को गृह जिला में स्थानांतरण का मौका मिल सकता है। इसके लिए स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने 6 जुलाई को बैठक बुलाई है। इसमें विभाग के आला अधिकारियों के साथ साथ माध्यमिक और प्राथमिक शिक्षक संघ के प्रतिनिधि भी शामिल होंगे। अभिभावक संघ झारखंड अभिभावक संघ की ओर से चलाए जा रहे सात वार सात गुहार कार्यक्रम के तहत तीसरे दिन शनिवार को संघ के अध्यक्ष अजय राय के नेतृत्व में पदाधिकारियों और अभिभावकों ने विधायक सीपी सिंह के आवास के सामने मौन प्रदर्शन किया। निजी स्कूलों में फीस वृद्धि के खिलाफ चलाए जा रहे इस आंदोलन में संघ के पदाधिकारियों ने विधायक से समर्थन की मांग की। मौन प्रदर्शन के बाद विधायक को ज्ञापन भी सौंपा। झारखंड के सभी किसानों को जल्द बनाए केसीसी। मुख्यमंत्री hemant Soren ने कृषि विभाग के अधिकारियों को राज्य के सभी किसानों को Kisan credit card से आच्छादित करने का निर्देश दिया है। उन्होंने कहा है कि इसके लिए प्रखंड स्तर पर विशेष अभियान चलाकर 15 जुलाई तक किसानों से आवेदन प्राप्त करना सुनिश्चित होना चाहिए। शिविर लगाकर आवेदन लेने की प्रक्रिया पूरी करें। अगर बैंक से सहयोग प्राप्त नहीं होता है तो बैंक से विभाग स्पष्टीकरण मांगे। ट्रकों से अवैध वसूली में देवघर के दो एएसआई समेत दस पुलिसकर्मी निलंबित। देवघर में रात्रि में ट्रकों से अवैध वसूली करने के आरोप में दो सहायक पुलिस उप निरीक्षकों, एक हवलदार और सात आरक्षियों को निलंबित कर दिया गया है। इस मामले में उनके खिलाफ आरोप पत्र तैयार करने के निर्देश दिए हैं ताकि उनके खिलाफ विभागीय कार्रवाई की जा सके। झारखंड को केंद्र से मिले कोविशील्ड के छह लाख डोज। कोरोना से चल रही जंग के बीच झारखंड के लिए राहत भरी खबर है। बता दें, राज्य सरकार को केंद्र से छह लाख कोविशील्ड के टीके की डोज मिली है, जिसके बाद राजधानी रांची में करीब सैंतीस सेंटर पर शनिवार को वैक्सीनेशन का काम शुरू कर दिया गया। बता दें, झारखंड में दो से तीन दिनों से कोरोना वैक्सीन की किल्लत के कारण राजधानी रांची सहित राज्य के कई वैक्सीनेशन सेंटर पर टीकाकरण की रफ्तार धीमी पड़ गई थी। यही नहीं, कई वैक्सीनेशन सेंटर बंद हो गए थे। धन्यवाद।